किसी ने सही कहा है कि अपने जो होते हैं वो कभी छोड़कर नहीं जाते बलकि हमारी प्रतिक्षा करते हैं जो हमें प्यार करता है वो हमारी परिक्षा कभी नहीं लेगा बलकि वो हमारा समय रहते इंतिजार जरूर करेगा और दोस्तों हमेशा अपने मान प्रतिष्ठा की कभी भी कोई भी प्रकार से कमी ना आने दे हमेशा अपना मान सम्मान बनाए रखें क्योंकि आपका सम्मान एक बार चला जाएगा तो जीवन में कभी वापस नहीं आएगा और हमेशा जो लोग बुरे वक्त से गुजर रहे हैं उनकी मदद जरूर करें लेकिन जिनकी नियत खराब है उनसे हमेशा दूर ही रहे और दोस्तों ऐसी बात आपको जरूर बताना चाहते हैं कि जब भी आपकी हक अधिकार और आपके सम्मान की बात आए तो कभी ना जुकें क्योंकि आप रिष्टा बचाने के लिए एक बार जुक जाएंगे तो जिन्दगी में सब यही सोचेंगे कि यह तो हर बार जुकेगा और हमेशा याद रखिए कि आपका समय इतना कीमती है जितनी आपकी जिन्दगी है क्यों जो इंसान आपका समय और आपका मेहनत का फल ली रहा है वो इंसान आपका कभी भला नहीं चाहता जो इंसान आपके सामने मीठी मीठी बाते करता है और आपके पीठ पीछे ही आपकी बुराई करता है उस इंसान से दूरी ही बनाय रखने में समझदारी होती है हमेशा वक्त का पहिया हर किसी का बदलता है छोटे छोटे प्रयास किये हुए वो हमेशा एक बड़े सफलता दिलाते है और हमेशा आपको एक बात या दखने चाहिए कि जो लोग हमसे दूर रहकर खुश है उन्हें खुश ही रहने दे क्यों जिन्हें हमारी कदर नहीं है हम उनके पास जाएं क्यों अपनी बेकदरी कराने के लिए और एक बात और हमेशा इस दुनिया में सिर्फ और सिर्फ पैसे वालों की ही इज़त होती रही है और उनकी ही होगी क्यों चाहिए जैसा भी कैरेक्टर हो इससे कोई फर्क नहीं बड़ता दुनिया ऐसी ही है जब आप चपचाप से गरीबी में जिएंगे तो लोग आप पर हसेंगे जब आप मेहनत करेंगे तो लोग आपको ताना मारेंगे लेकिन जेदे आप कामियाब हो जाएंगे उस दिन सब लोग आपसे जलेंगे और ये अपनी जिन्दगी के कुछ अमूली च्छण आपको हमेशा अपने लिए बचाए रखने है क्योंकि हम जाते है इस दुनिया से तो कुछ भी नहीं ले जाते अच्छा बुरा किया हुआ कर्म ही हमारे साथ चाता है और इस कर्म के लिए हमें हमेशा अच्छे कर्मों का ही पालन करना चाहिए जीवन एक बार मिलता है उस जीवन में ऐसा ना हो कि हमें फिर दुबारा रोना पड़े कि हमें जिन्दगी में कुछ करने के लिए मिला ही नहीं कोई हमें इतने बुरी तरह से यूज कर ले हमारा वक्त ले ले हमारी जिन्दगी के हर एक पल पर अपना अधिकार कर ले और हमारे खुशी के हर एक पल पर सिर्फ वो अपने महताज रखे ऐसे लोगों से हमेशा दूरी बनाए रखे क्योंकि हमेशा जिन्दगी में वोही लोग सकसेस होते है जो दूसरों की बातों में ना आकर अपने मन की सुनने वाले हमेशा कामियाब होते है और आप अपने मन की सुनकर अपने आप के साथ नियाए करेंगे